हाई हेलो और नमस्ते मैं हूँ आद्या और आप देख रहे हैं मेरा चैनल आद्या सुनूजब। आज मैं सिर्फ लोकर के लिखातर ये विट्लों पतम नहीं करने हैं। पतर नहीं है वोड़ स्क्रियर आ रहे हैं। झाई हूँ आपर नहीं है विए पतम नहीं है 2 आव संब आओ, आओ, बहाद दिनो बाद के लगाओ तक्रीबन बारा महेने बाद मुझे मौका मिला लोकल ट्रेंड में सफर करने का वैसे अभी भी लोकल ट्रेंड में कॉमन पिपल अलाउड नहीं है हाला कि अनलॉक फेज में कुछ रियायते बढ़ती गई है जैसे कि सरकारी करमचारी, लॉयर, सरकारी स्कूल के टीचर्स अलाउड है वही कॉमन लेडिस को पर्टिकुलर टाइम पिरियेड में ट्रेवल करने की परमिशन मिल चुकी है यहां नहीं बैठ सकते हैं और यहां बैठ सकते हैं यहां सांच नो बैठ नहींगे लोकल ट्रेंस समय की बचत और सेफ जर्णी खासकर लेडिस के लिए एक ही ट्रेंड में तीन कंपार्टमेंट्स इंक्लूडिंग फर्स क्लास अगर अंजान है तो फिक्र नहीं, एनाउंस्मेंट पे भरुसा कीजिए स्लो ट्रेंस और फास्ट ट्रेंस दोनों के आप्शन्स है और ज़रा नजर फेरिये इसके स्पीड की अंधेरी के लिए हमारी ये ट्रेंस फास्ट की थी छोटे स्टेशन्स पर नहीं रुकी, बोड़ी वली से सीधा आप दियरी जब आप भी ट्रेंस बोड़ करो तो ध्यान रखेगा स्लो ट्रेंस है ये पास्ट ट्रेंस नॉर्मल डेस में लोकल ट्रेंस हमेशा खचाकच भरी हुई ही दिखेगी और सुबह 8 बजे से 11 बजे तक चर्जगेट की रूट पर और शाम को 6 बजे से 9 बजे तक का विरार की रूट पर ट्रें की हर एक लेडिस कमपार्टमेंट स्टेशन के स्टेरकेस के पास ही रुखती है यानि कि आप ट्रेंस से उत्रो और सीधा स्टेरकेस और रात के 9 बजे के बाद हर एक लेडिस कमपार्टमेंट में एक-एक पोलिस कर्मी की प्रेजन्स पर सेक्यूरिटी अब बताईए है न सेफ और ये देखिए अंधेरी स्टेशन के दिवारों पर कलाकारी यहां के सभी स्टेशन्स इस्ट और वेस्ट में डिवाइडेड हैं हम आये हैं अंधेरी वेस्ट और यहां से चलेंगे जूँ अविलिबल है बस और आटो दोनो आटो यहां जादा तर मीटर रीडिंग पे चलती है और हमें लगा टोटल 40 रुपिस पहुँचने में जबकि अगर बस होती तो वो पर परसेंट 5 रुपिस लेती और अगर मेरी माने तो दोनों ही सस्ते हैं तो जुहू में हमारा पहला डिस्मिनेशन हुआ हरे कृष्ण मंदिर यह बस टॉप और बिलकुल उसी से सटा हुआ राधा कृष्ण मंदिर यानी इसकॉन यह जो भी अरेंजमेंट्स आप देख रहे हैं यह टेंपरेरी बेसिस पे कोवीट की वज़े से है जुहू आने का मौका मिले तो इसकॉन जरूर आईए मैं छोटी-छोटी क्लिपिंग्स में आपको दिखा रही हूँ क्योंकि मैं खुछ चाती हूँ कि आप यहां आए और दर्शन कीजी जब हम यहां आए तो यहां तूला दान उत्सव चल रहा था यानी कि तराजू में एक तरफ किताबे जैसे की भगवत गीता और दूसरी तरफ किसी भी बच्चे को या किसी भी महिला को या किसी लड़के को बिठा कर उसके वजन के किताबों को तोल कर उसे दान किया जाता है किताबों के साथ अन, अनाज, बाकी चीजे भी हो सकती है, आपकी मर्जी है इसकौन के प्रमाइसिस में खाने पीने का भी अरेंजमेंट है साउथ इंडियन उत्तपम, दोसा, इडली से लेकर चाइनीज मंचूरियन हो या नूडल्स और्थ के छोले बटोडे से लेकर वेस्ट के वड़ापाओ तक सब कुछ प्याज और लसन रहित मिलेगा यहाँ पर और हाँ, इंक्लूडिंग पेस्ट्रेस, आइसक्रीम, पिज़ा, ओहो बड़ी इच्छा है मायापूर के इसकौन के दर्शन करने की, देखते हैं इश्वर को क्या मनजूर है अब जरा एक नजर यहाँ के पानी के अरेंजमेंट को देख कर अब पता चल रहा है ना, कितनी भीड होती है यहाँ जो यहाँ इंदे टैप्स लगाए गए हैं सिर्फ हाथ दोने के लिए यह प्रशाद वित्रन स्टॉल कई बार प्रशाद खाए हैं यहाँ से हमने अब कोरोना की वज़र से कई चीजों को बदला गया है यह भी सही है, जब तक पुरी तरह लॉकडाउन खतम नहीं होता कुछ पावंदिया होनी ही चाहिए और यह हम आ गए हैं दूसरे डेस्टिनेशन पे जो बिलकुल इसकॉन के ओपोजीट है श्री मुक्तेश्वर देवाल है अगर आपको मुक्तेश्वर मंदिर के दर्शन का मौका मिले तो यहां के सेवन फ्लोर्ज का विजिट जरूर कीजीगा हर एक फ्लोर में एक-एक भगवान के कई रूपों के दर्शन हो जाएंगे आपको लिफ्ट से सीधा सेवन फ्लोर पहुंच जाएए और धीरे धीरे एक-एक फ्लोर विजिट करते वे नीचे तरते रह е इसे शनी मंदिर भी कहते हैं शनी वार के दीन तो यहां मेले जैसा लग जाता है अक्सल जानी मानी हस्तियां माथा टेकने यहां आते हैं और यह एक ज़लक शनी देव जी के स्थान की इसकौन मंदिर के ठीक सामने और मुक्तेश्वर टेंपल से सटा हुआ ये रास्ता निकल जाता है जुहू बीच की ओर जो हमारा थर्ड डेस्टिनेशन है और साथ ही एक जलक ये 627 नंबर की बस जो आपको सीधे इसकों तक लेके आएगी अंधेरी वेस्ट स्टेशन से और ओन दे वे ये एक कुंड है यहाँ का पानी कभी भी सुकते वे मैंने नहीं देखा है और इसी में कई सारे टर्टल्स और टॉटोइस दिख जाते हैं कई लोगों के लिए बहुत आम बात होगी लेकिन यहाँ हम जैसे लोगों के लिए तो बस ये एक जुबा ही है नट्टू के एक्साइक्मेंट को देखकर आप अंदाजा लगा ही सकते हैं कि कितने पेशन्स के साथ उसने इस वक्त का इंतजार किया है कौन कोरोना और कैसा कोरोना यहां का माहोल तो हर एक खौफ से दूर है संसेट हो और समंदर का किनारा हो इस जोड का कोई तोर नहीं है कि ए ज़रे बहुना कि इसरत को अचैश्की कि दो कीलिव प्रश्व्य आप दो क्याज़ को ने अधरा कि अधरल टूर क्यों नियुक्ति यह वहां हिए नहीं स्थिस्टिए उस्टिश्शनार में से इंट नाशनल पर बहुत करीब होने की वज़र से यहां फ्लाइर्स का आना जाना लगाता जारी है शाम होते ही बोर्ट्स वापस आ रहे हैं बोर्ट्स वापस आना लगाता जाना जारी है बहुत थकी हुई लग रही हो मेडम कि इतना बोज इस बैचारी पर देखें अहारे कभ तक एक्स्वेशन देगी हाँ दिख रही है दिख रही है साफ साफ तो हमें लगा था कि बहुत करीब है लेकिन दिखता भी बहुत करीब है लेकिन एक्चुली जूच और पाटी जहां हम आये थे समंदर के पास वहां से अतलिस्ट 15-20 मिनिट्स का वॉक है और क्योंकि यह सैंड है तो वॉक करना तोड़ा मुश्कील भी लग रहा है लेकिन यह ठकी हुई मैडम तो लेकिन फिर भी समंदर का यह नजारा देखते हुए चलने का मज़ा कुछ और है और यह हम पहुँच गए हैं जुहू चौपाटी अगर समंदर में नहाने का शौक रखते हैं तो यहां पे फ्रेश भी हो सकते हैं थमनेल में 3-1 लिखने का मतलब यही था कि अगर आप जुहू आते हैं तो सिर्फ जुहू बीच देखने नहीं साथ ही इसकौन प्लस मुक्तिश और मंदिर के दर्शन भी जरूर करें और यह तीनों के तीनों वॉकिंग डिस्टेंस पे ही हैं फिलहाल जुहू बीच में कितना रश है यहां के मोटर बाइक्स और कार्स के तादात को देखकर ही आप अंदाजा लगा सकते हैं खैर 25 दिसंबर का दिन हो तो हर किसी को हग बनता है कि वो इंजॉय करें इस डे को जब हम घर से निकले थे तो बच्चे और मा सब बाइरोड आये थे लेकिन हमारे सफर में हमें यही पता चला कि ट्रेन भी अभी फिलहाल बहुत जादा मुश्किल नहीं है अब हम सब मिलकर लौट रहे हैं अंधेरी स्टेशन का ये नजारा भी बिलकुल टेंपरररी है क्योंकि आम दिनों में यहां इतनी भीड होती है कि सांस लेना भी दुबर हो जाता है तो मेरे साथ यहां तक इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया खोश रहे हैं इंजॉय करते रहे हैं गॉट ब्लेस यूट